अयोध्या में आज ऐतिहासिक दिन है। 9 नवंबर का अयोध्या से पुराना नाता है, चाहे उन्नीस सौ नवासी की बात कर लें या लास्ट ईयर 9 नवंबर की बात करें जब रामलला के पक्ष में फैसला आया था। लेकिन कैबिनेट की बड़ी बैठक, कैबिनेट की बड़ी बैठक आज अयोध्या में होने जा रही है और हमारे साथ सरकार में डिप्टी सीएम Brajesh Pathak जी मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं। सर, आज ऐतिहासिक दिन अयोध्या में कैबिनेट की बैठक पहली बार।
देखिए, आज अयोध्या के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है। अयोध्या वैसे भी पूरे भारतवासियों के लिए बहुत ही श्रद्धा का केंद्र है और अयोध्या के चतुर्मुखी विकास के लिए हमारी सरकार काम कर रही है, कृतसंकल्प है और बहुत बड़ा ऐतिहासिक दिन आज प्रभु श्री राम के चरणों में UTTAR PRADESH सरकार की कैबिनेट होने जा रही है।
सर, 11 नवंबर को वहां दीपोत्सव भी है और 22 जनवरी को रामलला का उद्घाटन।
देखिए, लगातार प्रभु श्री राम जी के जन्म स्थान अयोध्या को हमारी सरकार बेहतर से बेहतर डेवलपमेंट के मोर्चे पर, इंफ्रास्ट्रक्चर के मोर्चे पर काम करा रही है और देखेंगे दीपोत्सव गत वर्षों से भी बेहतर होने वाला है और ऐतिहासिक रूप से वर्ल्ड रिकॉर्ड बनने वाला है। और इसी ढंग से 22 जनवरी को माननीय प्रधानमंत्री जब लोकार्पण करेंगे, दुनिया नजारा देखेगी, अद्भुत छटा होगी प्रभु राम के अयोध्या की और सब लोग उसका इंतजार कर रहे हैं।
सर, आप मध्य प्रदेश होकर के आए, पांच राज्यों में चुनाव है, bjp की क्या हालत आप देख रहे हैं प्रचार?
bjp जीत रही है और प्रचंड बहुमत से सभी जगह आ रही है।
नीतीश कुमार के बयान को आपने सुना होगा,
बहुत ही दुखद है, जितनी भी उसकी निंदा की जाए कम है। ऐसे बयान का सामाजिक जीवन में कोई स्थान नहीं है।
एक अंतिम सवाल कि अयोध्या को प्रमुख एजेंडे पर आप लोग रख रहे हैं, किस तरीके से उसके विकास को लेकर के?
चतुर्मुखी विकास, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर, बिजली, पानी, बिजली, सड़क, स्कूल, अस्पताल, दर्शनीय स्थल, सांस्कृतिक स्थल, अन्य जो, जो भी काम है सारे होंगे। एयरपोर्ट्स, रेलवे स्टेशन, बेहतर से बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप वर्ल्ड क्लास का हो रहा है।
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो आपने सुना डिप्टी सीएम Brajesh Pathak जी को, जिनके साफ तौर पर कहना है कि अयोध्या हमारे आस्था का केंद्र है और यही वजह है कि उसके चतुर्मुख विकास को लेकर के हम पूरा प्रयास कर रहे हैं और सरकार पूरे पूरी पूरी उसी वजह से लक्ष्य लेकर के चल रही है। कैमरा पर्सन हरिओम मिश्रा के साथ संजय प्रताप सिंह, Bharat Samachar, लखनऊ।